हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे stock market की और यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं इस रिपोर्ट को। एक इकोनॉमिक्स को लेकर अच्छी खबर यहाँ पर निकल कर सामने आ रही है कि 20 परसेंट बढ़ा direct tax collection, इकोनॉमिक के लिए अच्छी खबर। और क्यों ऐसा लग रहा है अच्छी खबर? क्योंकि जाहिर सी बात है, देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि जो अर्निंग अगर बड़ी होगी तभी तो टैक्स जो है ये कलेक्शन बड़ा होगा। आगे देखते हैं इस रिपोर्ट को और इसकी तारीख और टाइम आप देख सकते हैं, आज ही की रिपोर्ट है कि चालू वित्त वर्ष में 17 मार्च तक नेट direct tax collection 19.88 प्रतिशत बढ़कर 18.90 लाख करोड़ रुपए से अधिक हो गया है। आयकर विभाग के निकाय केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सी बी टी डी टी ने कहा कि 17 मार्च तक टोटल direct tax collection अठारह लाख और नब्बे हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ रुपए रहा है, जिसमें नौ लाख चौदह हज़ार और चार सौ four hundred and six nine crore रुपये कॉर्पोरेट टैक्स और पर्सनल इनकम टैक्स के अलावा ये इतना मतलब कि जो है करोड़ रुपए का टैक्स सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन यानी कि एस टी टी भी शामिल है। इसके साथ चालू वित्त वर्ष में 17 मार्च तक करीब तीन पॉइंट सैंतीस लाख करोड़ रुपए का रिफंड भी जारी किया जा चुका है। और दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है, अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर, तो इसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी ज़्यादातर हम हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए, और हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें। डेली जो है हम एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, वो भी ज़रूर देखा करें। आगे देखते हैं कि क्या कहा सी बी डी टी ने। तो ग्रोथ आधार पर रिफंड समायोजन से पहले कुल direct tax collection बाईस पॉइंट सत्तालीस लाख करोड़ रुपए था। यह एक साल पहले की समान अवधि के मुकाबले अठारह पॉइंट सेवेंटी फोर प्रतिशत अधिक है। सी बी डी टी ने कहा कि वित्त वर्ष 2023-24 में 17 मार्च तक direct tax collection के अस्थायी आंकड़े बताते हैं कि नेट direct tax collection अठारह लाख नब्बे हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ रुपए है, जबकि पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में ये कितना था तो पंद्रह लाख और छिहत्तर हज़ार सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए था। और यह वित्त वर्ष 2022-23 की तुलना में 20 प्रतिशत के आसपास की जो है अधिक है। सरकार ने direct tax collection के संशोधित अनुमान में पूरे वित्त वर्ष में के लिए प्राप्तियां उन्नीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ रुपए रहने की उम्मीद जताई है। और आखिर में देख लेते हैं कि आयकर अधिकारियों को मिला ये आदेश कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सी बी डी टी ने आयकर अधिकारियों को टी डी एस, टी सी एस, अघोषित विदेशी आय या ई डी एवं जी एस टी आसूचना जैसी एजेंसियों से मिली सूचना से संबंधित मामलों में मौद्रिक सीमा के के परे अपील दायर करने की अनुमति दे दी है। तो वर्ष 2019 में तय सीमा के तहत फिलहाल कर अधिकारी आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण और उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के समक्ष अपील दायर कर सकते हैं।
और अगर विवादित कर मांग क्रमशः यानी कि 50 लाख रुपए, एक करोड़ रुपए और दो करोड़ रुपए से अधिक है। तो ये जो है मतलब कि इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट है और जो इसका मतलब कि टैक्स कलेक्शन जो है वो ज़्यादा रहा तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक जो है अंदर जो है एक growth देखने को मिल रही है, ऐसा यहाँ पर लग रहा है। तो इसको एक मतलब कि अच्छी खबर भी कह सकते हैं और आने वाला समय जो है मतलब कि एक मतलब अच्छा रह सकता है, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.